साल 1942 में उत्तराखंड के चमोली जिले में एक ब्रिटिश फॉरेस्ट रेंजर ने एक रहस्यमय जील की खोज की इस जील के किनारों पर सैकड़ों इनसानी कंकाल बिखरे हुए पाए गए इस दोरान जील पूरी तरह मानवों के कंकाल और हड्डियों से भरी थी जिनके बारे में वैज्ञानिकों और इतिहासकारों के लिए अनेक सवाल खड़े हो गए ये लोग कौन थे और उनकी मौत का कारण क्या था आज इस जील को रूपकुंड जील के नाम से जाना जाता है लेकिन इसका एक और नाम भी है इतने सारे कंकालों और हड्डियों को देख ऐसा आभास होता था कि शायद पहले यहां पर जरूर कुछ ना कुछ बहुत बुरा हुआ था शुरुआत में माना गया कि ये कंकाल सेकंड वर्ल्ड वार के दौरान यहां आए जापानी सैनिकों के होंगे जो भारत में ब्रिटेन पर आक्रमन करने के लिए हिमालाय के रास्ते घुसते वक्त मर गए होंगे लेकिन जब गहन जाँच की गई तो वैग्यानिकों ने पाया कि ये कंकाल उससे भी कहीं पुराने थे हालांकि 2004 में हुए एक अध्ययन ने रूपकुंड जील से जुड़े कई चौकाने वाले खुलासे किये इस अध्ययन के जरीए यह पता चला कि ये कंकाल आठवीं से नौवीं सदी के बीच के थे DNA जाँच के बाद कई नई चीजें सामने निकल कर आई यह भी पता चला कि इन कंकालों का संबंध अलग-अलग भौगोलिक जगहों से था अंत में वैग्यानिकों ने बताया कि काफी समय पहले इन लोगों की मृत्यू किसी भारी गेंद जैसे आकार की चीजों का सिर पे गिरने से हुई थी जिससे यह माना गया कि संभवतह एक भीशन ओलों के तूफान में ये लोग मारे गए होंगे लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि हिमाला पर्वत पर रहने वाली महिलाओं के एक प्रसिद्ध लोग गीत में एक माता का वर्णन आता है लोग गीत के मताबिक ये देवी माता बाहर से आई लोगों पर गुस्सा करती थी जो यहां आकर पहाड की सुंदर्ता में खलल डालते थे इसी गुस्से में उन्होंने भारी भर कम ओलों की बारिश करवाई जिसके कारण कई लोगों की जाने गई थी गौर तलब बात है कि 2004 में हुए रिसर्च में यही बात सामने निकल कर आई थी कि अचानक हुई भयंकर ओला वरिश्टी से इन लोगों की जाने गई होंगी वहीं आज भी इस रूपकुंड जील के कई रहस्य जील के भीतर ही दफन है जील में प्रवेश करने पर सख्त प्रतिबंध है लोगों का कहना है कि यहां पर अक्सर कई सारी रहस्य में घटनाएं होती है हाल के शोधों ने इस जील के रहस्य को और गहरा बना दिया है DNA परिक्षन से पता चला कि यहां दो अलग-अलग समूहों के कंकाल है और इन दोनों समूहों के बीच हजारों वर्षों का अंतर है जिससे यह संकेत मिलता है कि यहां एक ही समय पर नहीं बलकि अलग-अलग समय पर कुछ बहुत ही बुरा हुआ होगा इस रहस्य में जील में कोई हत्यार, युद्ध के निशान या किसी सभ्यता के सबूत नहीं मिले है जो इसे और भी जटिल बना देता है रूपकुंड जील का यह रहस्य वैज्यानिकों के लिए आज भी एक चुनौती बना हुआ है और इसके जवाब शायद इस जील की गहराईयों में कहीं छुपे हैं झाल